नमस्कार दोस्तों, स्वागाता आपका हमारे चैनल नौल श्ट्रेडी ललिप में आज हमें यहाँ पर बात करेंगे जी बिग्यान के 25 महत्पूर प्रस्णों के बारे में दोस्तों यह ऐसे क्वेश्चन है जो एक्जाम में कई बार रिपीट होते रहते हैं दोस्तों यह वीडियो का भाग चार है, भाग तीन, भाग दो और भाग बन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो यहाँ पर सबसे पहला प्रस्ण है भोजन का अनिवार अवियब क्या होता है तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कार्बो हाइट्रेट नेक्ट कोशन देखते हैं, कौन सा पदार्थ मानब सरीर में इधन का कार्य करता है तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बो हाइट्रेट नेक्ट कोशन देखते हैं, कैपसूल का आवरण किसे से बनता है तो इसका answer हो जाएगा starch दोस्तों एक question काफी ज़्यादा important है exam में कई वार repeat हुआ है next question देखते है सहद का मुख्य घटक क्या होता है या सहद में मीठे पन का क्या कारण है तो दोस्तों इसका answer हो जाएगा fructose काफी ज़्यादा important question है प्राक्रतिक सहद किसे कहते है तो इसका answer हो जाएगा fructose next सहद में क्या होता है तो इसका answer हो जाएगा carbohydrate सहद में पाए जाता है next protein बनने के लिए कितने amino अमल की आफशकता होती है तो इसका answer हो जाएगा 20 काफी important दोस्तों यह selective question है आप नोट भी कर सकते है next जाएगते है enzyme मूल रूप से क्या होते है तो इसका answer हो जाएगा protein यह protein होते है next soya bean में कितने प्रतिसत protein पाए जाता है तो इसका answer हो जाएगा 42% next protein का सर्व प्रमुख स्त्रोत है answer soya bean next गाजर में कौन सा vitamin पाया जाता है तो इसका उप्तर हो जाएगा vitamin A next देखते है मानव सरीर में vitamin A किसमे संचित रहता है दोस्तों एक question B के exam में कई बार repeat हुआ है तो यह रहता है संचित यक्रत में आप नोट भी कर सकते हैं इसको next किस vitamin में कोबाल्ड पाया जाता है इसका answer हो जाएगा vitamin B12 next vitamin जो खटे फलो में पाया जाता है वाद चर्म रोग में भी लावधायक होता है तो इसका answer हो जाएगा vitamin C next vitamin C का सबसे अच्छा इस्त्रोत है तो इसका उत्तर हो जाएगा आमला आमला में जो है vitamin C सरवादिक पाया जाता है next किस vitamin की कमी के करण मसूडों में रक्त आने लगता है तो इसका उत्तर हो जाएगा vitamin C next question देखते है सबजियों में कौन सा vitamin नहीं पाया जाता है दोस्तों एक question काफी जादा important है तो इसका answer हो जाएगा vitamin D vitamin जो D है वो सबजियों में नहीं पाया जाता है next मशलियों के यकरत के तेल में किस vitamin की प्रिचुरता होती है दोस्तों एक question भी काफी जादा important है इसका answer हो जाएगा vitamin D next मानव सरीर में रक्त का थक्का किस vitamin से बनता है इसका answer हो जाएगा vitamin K next हिर्दय की धड़कन को नियंतरित करने के लिए कौन सा खनीच आवश्यक होता है तो इसका उत्तर हो जाएगा potassium और दोस्तों मैं आपको बता दू सेब में potassium की मात्रा काफी पाय जाती है इसलिए सेब का 7 दंतर करते रहना चाहिए next सागरिये खरपतबार किसका महतपूर स्त्रोत है तो इसका उत्तर हो जाएगा iodine next iodine का सरवोत्तम स्त्रोत क्या है इसका उत्तर हो जाएगा सैबाल काफी ज़्यादा important question है ये next iron सरवादिक की सबजी में पाय जाता है दोस्तों ये पाय जाता है पालक में next दहरे तले हुए खात पदर जैसे इसमें cancer जनक होते हैं क्यूंकि उनमें पज़ोर्ता होती है दोस्तों ज्यादा तले हुए खाना से cancer का होने का खत्रा बना घता है तो इसका उत्तर हो जाएगा जसागी next मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में कौन सा बिटामिन मदद करता है तो इसका उत्तर हो जागा बिटामिन A दोस्तों यह important question थे दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हूँ तो कुप्या वीडियो को like, share and subscribe भी कर दें जिससे आपको अगले वीडियो का notification समय से मिल जाए